इस वीडियो में हम लोग समझेंगे arbitration, conciliation and mediation में क्या difference है, ठीक है। ये तीनों जो है arbitration, conciliation, mediation, ये ADR का फॉर्म है। ADR यानी अल्टरनेट डिस्प्यूट रिजोल्यूशन। एक जो होता है वो होता है, जो कॉमन सिस्टम होता है वो होता है कोर्ट, ठीक है। और कोर्ट के अलावा कोर्ट में क्या होता है, कोर्ट में जो भी डिस्प्यूट होता है उसका रिड्रेसल होता है, डिस्प्यूट को सॉल्व किया जाता है। तो कोर्ट के अलावा जहाँ डिस्प्यूट रिजॉल्व किया जाता है उसको ADR कहा जाता है, यानी अल्टरनेट डिस्प्यूट रिजोल्यूशन, ठीक है। नाम ही में है अल्टरनेट। कोर्ट के अलावा कहाँ पे डिस्प्यूट रिजोल्यूशन होगा, arbitration में हो सकता है, conciliation में हो सकता है, mediation में हो सकता है, लोक अदालत होता है, परमानेंट लोक अदालत होता है, ठीक है। तो इस वीडियो में हम लोग केवल arbitration, conciliation, mediation पे फोकस करेंगे, इनमें हम लोग difference देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं Arbitration and Conciliation Act 1996 से दो चीज़ डील होता है। Arbitration and Conciliation Act 1996 से arbitration and conciliation डील होता है, और जो mediation है ये सीपीसी 1908 से डील करता है, सिविल प्रोसीजर कोड 1908, और इसमें जो सेक्शन है स्पेसिफिकली वो सेक्शन 89 है, ठीक है, mediation. उसके बाद नेक्स्ट difference देखते हैं। जो arbitration होता है इसमें डिस्प्यूट रिजॉल्व करने वाला जो थर्ड पर्सन होता है, यानी दो पार्टीज होती हैं, ठीक है, पार्टीज हो गए, ये एक बीच में थर्ड पर्सन हो गया, ये डिस्प्यूट रिजॉल्व करेगा। जो थर्ड पर्सन है इसको आर्बिट्रेटर कहा जाता है। Arbitration के केस में इसको आर्बिट्रेटर कहा जाता है और ये आर्बिट्रेटर डिस्प्यूट को रिजॉल्व करेगा। और conciliation में एज सच कुछ नहीं होता है। Conciliation में कंसिलिएटर तो रहेगा, लेकिन कंसिलिएटर डिस्प्यूट को रिजॉल्व करेगा नहीं, वो पार्टीज़ को हेल्प करेगा, दोनों को हेल्प करेगा कि कुछ एक सहमति पे आ जाए, कुछ एक म्यूचुअल बेनिफिट पे आ जाए, ठीक है, कि conciliation. और mediation में भी वही रहता है कि पार्टीज़ खुद से डिसाइड करता है कि क्या उनके लिए कौन सा डिसीजन पे आना है, ये पार्टीज़ तय करता है। लेकिन arbitration के केस में आर्बिट्रेटर डिसाइड करता है। Arbitration में जो रिलेशनशिप होता है पार्टीज़ के बीच में वो इफेक्ट हो सकता है, क्योंकि आर्बिट्रेटर डिसाइड कर रहा है ना, कोई थर्ड पार्टी डिस्प्यूट को डिसाइड कर रहा है, तो जो रिलेशनशिप होता है पार्टीज़ के बीच में हो सकता है कि रिलेशनशिप ख़राब हो जाए। यानी विन विन सिचुएशन ज़रूरी नहीं कि हमेशा विन विन सिचुएशन ही रहे। विन विन समझ रहे हैं ना, विन विन मतलब दोनों पार्टीज़ को फ़ायदा। लेकिन conciliation and mediation के केस में ऐसा नहीं होता है। Conciliation and mediation के केस में रिलेशनशिप जनरली अच्छा ही रहता है, यानी पार्टीज़ खुद से ही डिसाइड कर रहे हैं तो खुद से ही डिसाइड कर रहे हैं तो दोनों के बीच में तनाव का सिचुएशन नहीं रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट difference देखते हैं। नेक्स्ट जो arbitration का जो आएगा, arbitration के बाद जो रिजल्ट आएगा उसको अवार्ड कहा जाता है, ठीक है, अवार्ड कहा जाता है या डिसीजन भी आप कह सकते हैं। वो जो अवार्ड रहेगा वो एनफोर्सिएबल रहता है, यानी पार्टीज़ के ऊपर पार्टीज़ को अच्छा लगे ना लगे वो पार्टीज़ के ऊपर लागू होगा ही, थोप दिया जाएगा कि लो ये आर्बिट्रेट आर्बिट्रल अवार्ड है। लेकिन conciliation and mediation केस में ऐसा नहीं होता है। जो अवार्ड होता है पहली बात तो अवार्ड कहा नहीं जाता है यहाँ पे, क्योंकि कोई थर्ड पार्टी नहीं दे रहा है ना। यहाँ पे कंसिलिएशन के केस में कंसिलिएटर या MEDIATION के केस में जो मीडिएटर रहता है, यहाँ पे पार्टीज खुद से डिसाइड कर रही है कि हमारे लिए क्या सही रहेगा, किस डिसीजन पे आ जाए, ठीक है। तो ये जो डिसीजन होता है, जो आउटकम फाइनल रिजल्ट आता है, वो जनरली एनफोर्सेबल नहीं होता है, यानी कोई भी आउटकम पे लोग नहीं निकलेंगे तो किसी एक के ऊपर भी थोपा नहीं जाएगा कि लो यही काम करना है। Arbitration के केस में प्रायर एग्रीमेंट चाहिए होता है, यानी दो पार्टीज़ के बीच में कुछ हो रहा है तो उसके लिए एक एग्रीमेंट होता है कि हम लोग इन फ्यूचर कोई भी डिस्प्यूट होगा तो वो हम लोग एग्रीमेंट उसमें रहना चाहिए। लेकिन conciliation and mediation के केस में ऐसा एग्रीमेंट नहीं रहता है। नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे ये वाला, तो इसमें समझ में आ जाएगा ये क्लियरली। यानी arbitration के केस में डिस्प्यूट जो होता है एग्जिस्टिंग हो सकता है या फ्यूचर भी हो सकता है। इसका मतलब क्या हुआ, एग्जिस्टिंग डिस्प्यूट या फ्यूचर डिस्प्यूट। एग्जिस्टिंग डिस्प्यूट मतलब दो पार्टीज हैं, दोनों के बीच में कुछ कॉन्ट्रैक्ट हुआ है या कुछ, कुछ भी है, दो पार्टीज हैं, उनके बीच में अभी कुछ विवाद हो जाता है, विवाद उत्पन्न हो जाता है, तो उन लोग क्या कर सकता है, या तो कोर्ट जा सकता है या arbitration में जा सकता है या conciliation में या mediation में, कहीं भी जा सकता है। तो ये हो गया एग्जिस्टिंग डिस्प्यूट। और फ्यूचर डिस्प्यूट में अगर दो पार्टीज ने कॉन्ट्रैक्ट किया है तो उसमें एक एग्रीमेंट बना लेगा, यही है प्रायर एग्रीमेंट, एग्रीमेंट बना लेगा कि इन फ्यूचर अगर हमारे बीच कोई भी किसी भी प्रकार का डिस्प्यूट अराइज होता है तो हम arbitration में जाएँगे, यानी ये फ्यूचर डिस्प्यूट की बात हो रही है। लेकिन conciliation and mediation के केस में जो डिस्प्यूट होता है वो फ्यूचर नहीं होता, वो एग्जिस्टिंग होता है, यानी डिस्प्यूट अराइज ऑलरेडी हो चुका है, ठीक है। एग्जाम्पल देखते हैं। Example breach of contract, contract का ब्रीच है, दो पार्टीज के बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, जैसे मान लेते हैं हम हैं, हम वीडियो बनाते हैं तो कोई कोचिंग वालों को अच्छा लगता है या किसी को स्पॉन्सरशिप कराना है, तो हमारे बीच में मेरे और जो कोचिंग वाले हैं उनके बीच में एक कॉन्ट्रैक्ट होगा, कॉन्ट्रैक्ट हम साइन करेंगे, उसमें टर्म्स एंड कंडीशन कई सारे रहते हैं और एक रहेगा कि इन केस अगर कोई भी हमारे बीच में डिस्प्यूट अराइज होता है तो हम arbitration में जाएँगे। Arbitration का सेंटर रहेगा मान लेते हैं न्यू दिल्ली, ठीक है, दोनों पार्टीज़ की सहमति से होता है। लेकिन जनरली जो, अम, सेकेंड पार्टी जो कोचिंग इंस्टीट्यूट होते हैं वो बहुत बड़े-बड़े कोचिंग इंस्टीट्यूट होते हैं, तो जनरली वहाँ हम लोग नेगोशिएट नहीं करते हैं, वहाँ पे वो अब कॉन्ट्रैक्ट का टर्म चल जाता है, ठीक है, वो हम नहीं कह समझा रहे हैं, हम आपको एग्जांपल के तौर पे समझा रहे हैं। Arbitration में हमें, हम कॉन्ट्रैक्ट में भी नहीं जाना चाह रहे हैं। तो कॉन्ट्रैक्ट का ब्रीच होगा तो हम arbitration में जाएँगे, वैसा पहले से एक क्लॉज रहता है, तो यही ना एग्रीमेंट रिक्वायर्ड। लेकिन जहाँ फैमिली डिस्प्यूट्स अराइज हो जाता है, फैमिली डिस्प्यूट में आप शादी करते हैं तो उसमें ये कहीं भी नहीं लिखा रहता है कि हम शादी कर रहे हैं तो इन फ्यूचर अगर डाइवोर्स होता है तो हम conciliation में जाएँगे या arbitration में जाएँगे, ऐसा सच कोई क्लॉज नहीं होता है शादी में। शादी में शादी आप करते हैं, मैरिज करते हैं, तो मैरिज सर्टिफिकेट पे आजकल हो गया है, ट्रेंड हो गया है कि मैरिज को रजिस्ट्रेशन भी कराना होता है, तो वहाँ पे ऐसा कुछ क्लॉज नहीं रहता है कि इन दोनों पार्टीज़ के बीच में, हस्बैंड वाइफ के बीच में अगर डिस्प्यूट अराइज होता है तो हम कहाँ जाएँगे, arbitration के पास जाएँगे, conciliation, mediation, ऐसा कुछ होता ही नहीं है। तो अगर मान लेते हैं अगर होता arbitration के केस में तो क्या होता, कोई थर्ड पार्टी आके कहता है कि आर्बिट्रेटर उनके ऊपर थोप देता है कि नहीं ये अवार्ड हो गया है, हस्बैंड को रहना है साथ में, तो ये दोनों पार्टीज़ के बीच का रिलेशनशिप को तनाव कर देता है, यानी दोनों विन विन सिचुएशन पे नहीं रहते हैं, तो फैमिली इशू और भी हो सकता है, कई तरीके से कई प्रकार के क्राइम भी उत्पन्न हो सकते हैं, ठीक है, समझ रहे हैं आप बात को। तो वही फैमिली डिस्प्यूट में जनरली आर्बिट्रेशन नहीं होता है, मीडिएशन होता है, ठीक है। तो बहुत अच्छे से समझाने की कोशिश किए थे, तो ये है। तो दोस्तों ये था हमारा आर्बिट्रेशन, मीडिएशन, कंसिलिएशन में डिफरेंस। आई होप आप कंसेप्ट समझ गए होंगे, बहुत अच्छे से एंड सिंप्लीफाइड वे में समझाने की कोशिश की। स्टिल अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट ज़रूर आप करिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद।